Welcome back to MB Academy. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम C++ का एक और नया प्रोजेक्ट करने वाले हैं और ये प्रोजेक्ट भी एक गेम है और ये गेम आपने कई मरतबा अपने मोबाइल्स पर भी खेली होगी। इस गेम का नाम है कार रेसिंग। तो आज हम Car Racing Game को C++ के अंदर डेवलप करने वाले हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको इस गेम का आउटपुट दिखाना चाहता हूँ, जिससे आपको पता चल जाएगा कि इस वीडियो को फॉलो करके आप किस किस्म की गेम बना सकेंगे। तो चलिए अपने आउटपुट टर्मिनल को ओपन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर अपना आउटपुट टर्मिनल ओपन कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सबसे ऊपर इस गेम का नाम लिखा हुआ है एक बैनर के अंदर, और ये बैनर हम हर गेम के अंदर बनाते हैं। और इससे नीचे हमें तीन मेन्यू ऑप्शन दिए गए हैं। जो सबसे पहला ऑप्शन है वो है स्टार्ट गेम का, और दूसरा ऑप्शन इंस्ट्रक्शंस का, और तीसरा ऑप्शन क्विट गेम करने का है, और उससे नीचे लिखा हुआ है सिलेक्ट ऑप्शन। तो अगर आप गेम प्ले करना चाहते हैं तो आप वन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर मैंने वन पर क्लिक किया है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरी गेम का जो विंडो है वो ओपन हो चुका है। अब इस विंडो के अंदर लिखा हुआ है press any key to start. इसके अलावा जो मेरे पास राइट साइड पर है ये एक बोर्ड है। इस बोर्ड में सबसे ऊपर कार गेम लिखा हुआ है, यानी कि गेम का नाम, और नीचे स्कोर लिखा हुआ है। अभी मेरे पास गेम स्टार्ट नहीं हुई तो इसलिए इनिशियल जो मेरे पास स्कोर है वो ज़ीरो है, और उसके नीचे थोड़ी सी इंस्ट्रक्शन लिखी हुई है कि आपको गेम किस तरह प्ले करनी है, और नीचे लिखा हुआ है ए की लेफ़्ट और डी की राइट। तो चलिए अब हम इसको प्ले करने के लिए कोई एक बटन क्लिक करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने ये गेम प्ले कर दी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरी जो कार है वो वर्टिकल बार से बनी हुई है जो मैं प्ले कर रहा हूँ, और जो मेरे पास सामने की तरफ से आने वाली कार्स हैं वो एस्टेरिक साइन से बनी हुई हैं। तो अब चलिए मैं इसको थोड़ा सा प्ले करता हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास दो ही कंट्रोल्स हैं, या फिर मैं लेफ़्ट की तरफ हो सकता हूँ या फिर राइट की तरफ। तो जब भी कार आएगी तो मुझे लेफ़्ट या राइट की तरफ होना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं कि ये गेम कितनी ही स्मूथली चल रही है। तो चलिए अब अपने कार की टक्कर कराते हैं। तो ये देख सकते हैं कि मेरी कार की दूसरी कार से टक्कर हो चुकी है। तो यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है गेम ओवर, और नीचे लिखा है press any key to go back to menu. तो चलिए अब हम अपनी इस गेम की coding की तरफ चलते हैं। तो coding यहाँ पर मैं dev C plus plus I D E में करूँगा। आप अपनी पसंद की किसी भी I D E में कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने उबंटू इंस्टॉल किया था तो इसलिए मैंने यहाँ पर विंडोज़ की गेम बनाने के लिए dev C plus plus install किया है। तो आप विजुअल स्टूडियो कोड या सीन लाइन जैसी भी I D E को यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब अपनी coding को शुरू करने के लिए मैं यहाँ पर एक प्रोजेक्ट बना लेता हूँ।
तो यहाँ पर मैंने कंट्रोल एन दबा के एक न्यू फाइल बनाई है। तो चलिए अब हम इसमें अपना कोड शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं इस गेम में इस्तेमाल होने वाली हेडर फाइल्स को लिखूँगा। तो यहाँ पर मैंने हेडर फाइल्स को लिख दिया है। जो सबसे पहली मेरी हेडर फाइल है ये है आईओ स्ट्रीम। जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने अपनी गेम या कोई भी हम जो प्रोजेक्ट बनाते हैं तो हम सी आउट और सी इन जैसे ऑब्जेक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो जो आईओ स्ट्रीम है उसके अंदर ही ये ऑब्जेक्ट्स पाए जाते हैं। इससे नीचे हमारे पास जो लाइब्रेरी है ये है conio dot H. Conio dot H library की मदद से हम गेट सी एच और गेट सी एच ई के फंक्शन को कॉल कर सकते हैं, जिससे हम यूज़र से करेक्टर इनपुट ले सकते हैं। तो उससे नीचे जो हमारे पास लाइब्रेरी है ये है विंडोज़ डॉट एच की। विंडोज़ डॉट एच लाइब्रेरी के अंदर स्लीप का फंक्शन होता है जो हमारे लूप को स्लीप कर देता है या स्लो कर देता है। तो गेम्स में हम अक्सर इसका इस्तेमाल करते हैं, तो हमने इसलिए इसको लिख दिया है। उससे नीचे जो टाइम डॉट एच है इसकी मदद से हम टाइम के फंक्शन को कॉल कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि टाइम का फंक्शन हमें रैंड के फंक्शन में रैंडम एंटिटीज जनरेट करने के लिए मदद करता है, तो इसलिए हमने यहाँ पर इसको लिख दिया है। तो हेडर फाइल्स को इंक्लूड कराने के बाद मैं जो सबसे पहले काम करूँगा वो मैं अपनी गेम के जो हमारे हाइट और विड्थ को उनको डिफ़ाइन करूँगा। तो उसके लिए यहाँ पर मैं हैश डिफाइन का इस्तेमाल करूँगा। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो सबसे पहले मैंने लिखा है स्क्रीन विड्थ 90, जो मेरी स्क्रीन की विड्थ होगी वो 90 होगी। उसके बाद मैंने स्क्रीन हाइट 26 लिखा है और जो विन विड्थ है वो 70 लिखा है। ये विन विड्थ मेरी जहाँ पर कार गेम प्ले होगी ये वो वाली विड्थ है। इसके बाद नीचे मैं using name space S T D लिख देता हूँ। इससे नीचे मैं कुछ ज़रूरी वेरिएबल्स जो ग्लोबली यूज़ करूँगा वो लिखूँगा। तो सबसे पहले मैं अपने हैंडल कंसोल यानी कि कंसोल के अंदर ऑब्जेक्ट्स और करैक्टर्स को हैंडल करने के लिए हैंडल कंसोल नाम का एक वेरिएबल बना लेता हूँ और इसको मैं कर देता हूँ गेट स्टेट हैंडल और उसके अंदर मैं S T D out handle के मैक्रो पास कर दूँगा। उससे नीचे मैं कोड कर्सर पोजीशन का एक वेरिएबल बना दूँगा जिससे मेरी स्क्रीन के अंदर जो कर्सर की पोजीशन है वो हैंडल होगी। इससे नीचे मैं तीन वेरिएबल बनाता हूँ जिनकी टाइप इंट होगी और ये एरे टाइप के वेरिएबल होंगे। इनमें से जो पहला वेरिएबल है ये है एनिमी वाई और इसका साइज़ मैं तीन रखूँगा। इसके नीचे मैं एनिमी एक्स, इसका साइज़ भी तीन है और नीचे एनिमी फ्लैग और इसका साइज़ भी तीन है। इसके बाद कार को ड्रा करने के लिए यहाँ पर मैंने एक टू डी एरे कार लिया है और उसके अंदर मैंने कार को ड्रा कर दिया है। इसके बाद जो मैं वेरिएबल बनाऊंगा वो है कार पोजीशन का। तो कार पोजीशन स्टार्ट में मेरे पास विन विड्थ डिवाइडेड बाय टू यानी कि मेरे विंडो के दरमियान में होगी। तो उसके बाद मैं जो स्कोर का वेरिएबल है उसको ज़ीरो पे इनिशियलाइज़ कर दूंगा।
क्योंकि हमारे पास जो इनिशियली स्कोर होगा वो ज़ीरो से स्टार्ट होगा। इसके बाद मैं मेन फंक्शन की कोडिंग को शुरू करता हूँ। तो इसके लिए नीचे मैंने इंट मेन लिख दिया है। इस मेन फंक्शन के अंदर सबसे पहले मैं अपना जो कर्सर है उसको ज़ीरो ज़ीरो इंडेक्स पे सेट करूँगा। उसके बाद मैं एस रैंड के फंक्शन को कॉल करूँगा, जिससे मेरी इस गेम के अंदर रैंडम एंट्री जनरेट करने में मदद मिलेगी। इसके नीचे मैं एक डू वाइल इन्फिनिटी लूप लगाऊंगा, क्योंकि हमारे पास जो गेम्स होती हैं उनमें इन्फिनिटी लूप चलते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर डू वाइल और इसकी कंडीशन के अंदर मैंने ट्रू पास कर दिया है। इस डू वाइल लूप के अंदर सबसे पहले मैं अपनी स्क्रीन को क्लियर करूँगा, इसलिए मैंने यहाँ पर सिस्टम सी एल एस को कॉल कर लिया है। इसके बाद मैं अपने बोर्ड को ड्रा करूँगा, जो मेरी गेम का बोर्ड होगा। तो उसके लिए नीचे मैंने go to X Y ten five और टेन सिक्स टेन सेवन पास करके अपने बोर्ड को ड्रा किया है। यहाँ पर जो गो टू एक्स वाई का फंक्शन है, इसका काम ये है कि हमारी गेम के अंदर जो ये एक्सिस है टेन फाइव टेन सिक्स, इनके ऊपर वो हमारा ऑब्जेक्ट या वो करेक्टर्स ड्रा करता है, इसलिए हमने इसको कॉल किया है। इसकी इम्प्लीमेंटेशन हम बाद में करेंगे। इसी तरह जो सेट कर्सर का फंक्शन है इसकी इम्प्लीमेंटेशन भी हम बाद में करेंगे। इससे नीचे मैं अपना मेन्यू ड्रा करूँगा। मेन्यू ड्रा करने के लिए मैंने गो टू एक्स वाई के फंक्शन को ही कॉल किया है और यहाँ पर टेन नाइन, टेन टेन और टेन इलेवन के एक्सिस दिए हैं। यहाँ पे जो टेन नाइन है ये इसमें से टेन जो है वो एक्स एक्सिस है और नाइन जो है वो वाई एक्सिस है। तो यहाँ पर मैंने जो सबसे पहला मेन्यू लिखा है वो है स्टार्ट गेम का, उसके बाद इंस्ट्रक्शन और उसके बाद क्विट का। तो यहाँ पर मैं ऑप्शन इनपुट लूँगा, इसके लिए नीचे मैंने सेलेक्ट ऑप्शन लिख दिया है और यहाँ पर एक करेक्टर ओ बना के उसके अंदर गेट सी एच ई के फंक्शन को कॉल कर दिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पर नीचे तीन कंडीशन लगाई हैं। अगर हमारा ऑपरेटर वन हो तो हमारा गेम प्ले हो जाए, अगर टू हो तो इंस्ट्रक्शंस शो हो जाए और अगर थ्री हो तो हमारी गेम एग्जिट कर जाए। तो इसके लिए हमने एग्जिट ज़ीरो लिख दिया है। तो चलिए अब हम अपने प्ले के फंक्शन को इम्प्लीमेंट करते हैं। तो इसके लिए नीचे मैंने वाइड प्ले लिख दिया है और इसके अंदर सबसे पहले मैं कुछ चीज़ें इनिशियलाइज कर दूंगा, उनकी वैल्यू सेट कर दूंगा। तो यहाँ पर जो मेरी कार पोजीशन है उसको मैंने minus one plus width divided by two रखा है, क्योंकि मेरी जो कार है वो मिड पर शो होगी। इसके बाद मैंने स्कोर को ज़ीरो इनिशियलाइज कर दिया है और जो मेरा एनिमी फ्लैग ज़ीरो पर है उसको वन कर दिया है और जो वन पर है उसको ज़ीरो कर दिया है। इसका मतलब है कि हमारा जो सामने से एनिमी आएगा वो अपीयर होगा या डिसअपीयर होगा। इसके बाद मैंने नीचे enemy Y at zero index पर और enemy Y at one index को वन कर दिया है।
तो इसके नीचे मैं कुछ फंक्शंस को कॉल करूँगा। इससे पहले मैं सिस्टम सी एल एस के फंक्शन को कॉल कर दूँगा कि मेरी जो बैक पर स्क्रीन ड्रा होगी वो रिमूव हो जाए। तो इसके लिए मैं सबसे पहले ड्रा बॉर्डर के फंक्शन को कॉल करूँगा, उसके बाद अपडेट स्कोर के फंक्शन को कॉल करूँगा और फिर जेन एनिमी यानी कि जनरेट एनिमी के फंक्शन को कॉल करूँगा। और इसमें पहले जो मेरे पास पैरामीटर है वहाँ पर मैं ज़ीरो दे दूँगा और जो दूसरा एनिमी है वो जनरेट वन पर हो। तो इसके नीचे मैं अपना जो राइट साइड पे मेन्यू है पूरा वो ड्रा करूँगा। तो उसके लिए नीचे मैंने लिख दिया है और यहाँ पर इन इंडेक्सेस के ऊपर win width plus seven, win width plus six और इन सारे इंडेक्सेस के ऊपर मैंने कार गेम और कंट्रोल और ये इंस्ट्रक्शन लिख दी है, ए की लेफ़्ट और डी की राइट। तो इसके बाद मैं अपने यूज़र से इनपुट के लिए इंटर कराऊंगा कोई भी की। तो इसके लिए नीचे मैं press any key to start को 18 5 इंडेक्स पे लिख देता हूँ। तो इसके नीचे मैं गेट सी एच के फंक्शन को कॉल करूँगा, जिससे हमारा ये प्रोसेस उस वक्त तक होल्ड रहेगा जब तक यूज़र कोई की इनपुट नहीं कर देता। तो हमें उसकी की कोई ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए हमने इसको कहीं पे स्टोर भी नहीं कराया। तो इसके नीचे मैं एक और लूप लगाऊंगा जो इन्फिनिटी तक चलेगा। इसके अंदर भी मैंने यहाँ पर ट्रू कंडीशन लिख दी है। इस लूप के अंदर सबसे पहले मैं ये चेक करूँगा कि क्या यूज़र ने कोई की इनपुट की है या नहीं। तो उसके लिए मैं यहाँ पर इफ़ कंडीशन लगाता हूँ और यहाँ पर के बी हिट यानी ये फंक्शन इंडिकेट करता है कि यूज़र पहले कोई की इनपुट कर चुका है या नहीं। तो अगर की इनपुट हुई है तो फिर यहाँ पर वन रिटर्न होगा और ये कंडीशन ट्रू होगी। अगर यूज़र ने की है कोई की इनपुट तो नीचे हमारे पास एक वेरिएबल होगा जो यूज़र से इनपुट लेगा कि वो लेफ़्ट टर्न करना चाहता है या राइट टर्न करना चाहता है। तो उसके लिए नीचे मैंने car C H get C H के अंदर मूव करा दिया है और उसके नीचे मैं लिखूँगा कि अगर यूज़र ए इनपुट करे तो कार किस तरफ मूव करनी चाहिए और अगर डी इनपुट करे तो कार किस तरफ मूव करनी चाहिए। तो इसके लिए नीचे मैंने सबसे पहले if character equal to A लिख दिया है और ए यानी कि बड़ा और छोटा ए दोनों हैंडल किया है। अगर हमारा यूज़र ए इनपुट करता है और हमारे जो करेक्टर की पोजीशन है यानी कि हमारी कार की पोजीशन है वो 18 से बड़ी है, क्योंकि हमारे कार की पोजीशन 18 से बड़ी ही होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो लेफ़्ट वॉल है वो 18 पोजीशन के ऊपर ड्रा हुई है सारी। तो इसके लिए नीचे हमने कार पोजीशन ग्रेटर देन 18 रखा है।
कि अगर हमारा यूज़र लेफ़्ट वॉल के पास हो और वो ए इनपुट करे तो वो लेफ़्ट पर मूव ना हो सके। तो नीचे हमने लिखा है car position minus equal to four, यानी कि हमारी जो कार की पोजीशन है वो माइनस इक्वल टू फोर हो। ये हमने फोर क्यों रखा है? क्योंकि हमारे पास जो ऊपर कार की विड्थ थी वो फोर थी, क्योंकि हमने फोर बाई फोर की टू डी एरे बनाई थी। इसके नीचे हम डी को हैंडल करेंगे और डी को भी हमने सेम हैंडल किया है, बस फ़र्क इतना है कि यहाँ पर हमने माइनस फोर लिखा था और यहाँ पर हमने प्लस इक्वल टू फोर लिखा है। इससे नीचे हमने एक कंडीशन लगाई है if character equal equal to twenty seven. Twenty seven असल में आस्की कोड है एस्केप की का। तो जब हम अपनी गेम से एस्केप यानी कि एग्जिट करना चाहेंगे तो यहाँ पर हम ट्वेंटी सेवन की का यूज़ करेंगे। तो उसके लिए नीचे मैंने ब्रेक लिख दिया है और जिससे मेरा ये लूप ब्रेक हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने कुछ फंक्शन नीचे लिखे हैं। इनमें सबसे पहले जो ड्रा कार का है और उसके बाद ड्रा एनिमी एट ज़ीरो और ड्रा एनिमी एट वन। तो यहाँ पर मैंने इन तीनों फंक्शंस को कॉल किया है कि हमारे पास अगर सारी प्रोसेसिंग पीछे वाली हो जाए तो मैं अपनी कार को ड्रा करूँ और अपने एनिमीज़ को ड्रा करूँगा। इससे नीचे मैं एक इफ़ कंडीशन लगाता हूँ कि अगर मेरे कार की एनिमीज़ के साथ कोलिजन हो जाती है तो क्या करना चाहिए। इसके लिए मैंने नीचे collision equal equal to one रखा है। कोलिजन का फंक्शन हम बाद में इम्प्लीमेंट करेंगे और नीचे हमने गेम ओवर का फंक्शन लिख दिया है जो कि हम बाद में इम्प्लीमेंट करेंगे और नीचे मैंने रिटर्न कर दिया है जिससे मैं अपनी गेम से एग्जिट हो जाऊंगा। तो इस इफ़ कंडीशन के बाद मैं स्लीप के फंक्शन को कॉल करूंगा। इस इफ़ कंडीशन के बाद का मतलब है कि जब मेरी कोलिजन नहीं होती तो मैं सबसे पहले अपनी कार को रिमूव करूंगा, अपने एनिमीज़ को रिमूव करूंगा। तो उसके नीचे मैंने इरेज कार और इरेज एनिमी के फंक्शन को कॉल किया है क्योंकि मैंने अपनी कार्स को एक नए इंडेक्स के ऊपर ड्रा करना है। इसके बाद मैं इफ़ कंडीशन लगाऊंगा जिससे मेरे एनिमीज मूव कैसे होंगे ये पता चलेगा। इसमें सबसे पहली जो इफ़ कंडीशन है जिसके अंदर if condition enemy y at zero equal to ten लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि हमारा जो एनिमी ज़ीरो है वो यानी ज़ीरो कौन सा एनिमी है, हमारा पहला एनिमी जो पहली मरतबा बोर्ड पे शो हुआ है। अगर वो हमारा इक्वल इक्वल टू टेन उसके इंडेक्सेस और हमारा जो वाई एक्सिस टेन इंडेक्सेस है वो इक्वल हो जाए तो हमारा वो एनिमी डिसअपीयर हो जाए और हमारा जो एनिमी वन है वो अपीयर हो जाए। तो उसके नीचे मैंने इफ़ कंडीशन लिखी है। इसके बाद ये है कि हमारा अगर एनिमी फ्लैग ज़ीरो अगर वन है, हमारा अगर जो ज़ीरो यानी कि पहले इंडेक्स वाला एनिमी है वो शो हो रहा है तो वो वन स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ता जाए मेरे गेम के बोर्ड में। इसी तरह नीचे जो मेरा दूसरा एनिमी है वो भी वन स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ता जाए। तो अगर हमारा एनिमी नीचे वाला बॉर्डर क्रॉस कर दे तो हमारा स्कोर बढ़ना चाहिए और हमारा एनिमी वो डिसअपीयर हो जाना चाहिए और अपनी पहली जो पोजीशन है वहाँ पहुँच जाना चाहिए। तो उसके लिए नीचे मैंने इफ़ कंडीशन लगाई है जिसमें लिखा है enemy y at zero greater than screen height minus four, और उसके नीचे मैंने रीसेट एनिमी के फंक्शन को कॉल किया है और नीचे मैंने स्कोर को प्लस प्लस कर दिया है। तो इसके नीचे मैंने अपडेट स्कोर के फंक्शन को कॉल कर दिया है। तो ये सारा जो प्रोसीजर था ये मेरे पास एनिमी वन के लिए था। जो दूसरा एनिमी है उसके लिए भी नीचे मैंने यही प्रोसीजर लिखा है, लेकिन यहाँ पर जो ज़ीरो इंडेक्स था वहाँ पर मैंने वन इंडेक्स लिख दिया है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं ड्रा बॉर्डर के फंक्शन को इम्प्लीमेंट करूँगा। तो उसके लिए नीचे मैंने एक फॉर लूप लगाया है जिसको मैं स्क्रीन हाइट तक चलाऊँगा। इससे नीचे मैंने एक और फॉर लूप लगाया है जिसको मैं जे लेस देन सेवन तक चलाऊँगा। तो इसके नीचे मैं गो टू एक्स वाई फंक्शन की मदद से आगे वर्टिकल बार्स लिख दूँगा, क्योंकि मेरे जो बॉर्डर है वो वर्टिकल बार्स का बना है। इसके नीचे मैं जो अपना राइट बॉर्डर है उसको ड्रा करने के लिए भी एक लूप लगाया है और इसको मैंने स्क्रीन हाइट तक चलाया है। और इसके नीचे भी मैंने गो टू एक्स वाई का फंक्शन यूज़ करके आगे वर्टिकल बार ड्रा किया है। इसके बाद मैं अपडेट स्कोर के फंक्शन को इम्प्लीमेंट करूँगा। तो उसकी बॉडी के अंदर मैंने सबसे पहले go to X Y function को कॉल किया है और उसके आगे मैंने स्कोर कॉलन और आगे स्कोर के वेरिएबल को यूज़ किया है, जो इनिशियली मैंने ज़ीरो पे सेट किया था, लेकिन जब जब इंक्रीज होगा तो इसकी वैल्यू यहाँ पर मेरे बोर्ड पर ड्रा हो जाएगी। इसके बाद मैं एनिमी को जनरेट करने के लिए जेन एनिमी के फंक्शन को इम्प्लीमेंट करूँगा। तो उसके लिए नीचे मैंने इसकी बॉडी के अंदर enemy x at index equal to seven plus rand percentage thirty लिख दिया है, जिससे मेरा जो एनिमी है वो किसी भी रैंडम प्लेस पर जनरेट हो जाएगा। इसके बाद मैं गो टू एक्स वाई के फंक्शन को इम्प्लीमेंट करूँगा। तो उसकी बॉडी के अंदर मैंने कर्सर पोजीशन डॉट एक्स को एक्स रख दिया है और कर्सर पोजीशन डॉट वाई को वाई रख दिया है, जो मैं अपने पैरामीटर से रिसीव करूँगा। इसके बाद मैंने सेट कंसोल कर्सर पोजीशन के फंक्शन को कॉल किया है और इसके अंदर मैंने ये वेरिएबल्स पास कर दिए हैं। तो इसके बाद मैं ड्रा कार के फंक्शन को इम्प्लीमेंट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने सबसे पहले एक फॉर लूप लगाया है जो मैंने फोर तक चलाया है और इसके अंदर भी एक फॉर लूप लगाया है जो मैंने फोर तक चलाया है, क्योंकि जो मेरी कार है वो फोर बाय फोर के इंडेक्स यानी कि फोर बाय फोर के साइज़ पे मुश्तमिल है। इसके बाद मैं नीचे अपनी कार को ड्रा करने के लिए कार के वेरिएबल को go to X Y function की मदद से लिख दूंगा। इसके बाद जो अगला फंक्शन मैं इम्प्लीमेंट करूंगा वो ड्रा एनिमी का फंक्शन है। तो इसके लिए नीचे मैंने एक इफ़ कंडीशन लगाई है और एनिमी फ्लैग एट इंडेक्स को ट्रू किया है, यानी कि मेरा उस वक्त एनिमी ड्रा हो जब मेरा फ्लैग ट्रू हो। तो इसके अंदर मैंने अपने एनिमी को ड्रा करने के लिए गो टू एक्स वाई फंक्शन की मदद से एक एस्टेरिक का पैटर्न लिख दिया है। तो इसके बाद मैं अपने कोलिजन के फंक्शन को इम्प्लीमेंट करूँगा। इस कोलिजन के फंक्शन के अंदर जो ये इफ़ कंडीशंस हैं ये उस वक्त ट्रू होंगी जब हमारा ऑब्जेक्ट यानी कि हमारा कार किसी दूसरी कार से कोलाइड कर देगा।
अगर वो कोलाइड कर दे तो हम रिटर्न वन कर देंगे, अदरवाइज़ हम रिटर्न ज़ीरो कर देंगे, जो मैंने नीचे लिख दिया है। तो इसके बाद हम गेम ओवर के फंक्शन को कॉल कर देंगे। गेम ओवर के फंक्शन के अंदर मैंने सिस्टम सी एल एस कर दिया है और नीचे लिख दिया है जब हमारी गेम ओवर हो जाए, और नीचे press any key to go back to menu और गेट सी एच को कॉल कर दिया है। तो इसके बाद जो अगले फंक्शन है वो इरेज कार और इरेज एनिमी के हैं। ये दोनों फंक्शन बिल्कुल ऊपर क्रिएट कार और क्रिएट एनिमी के फंक्शन की तरह है। यहाँ पर हमने अपनी कार को ड्रा किया था तो वहाँ पर हमने स्पेस लिख देनी है। इसके बाद हम रेस्ट एनिमी के फंक्शन को इम्प्लीमेंट करेंगे और इसके अंदर हम एक पैरामीटर इंट इंडेक्स लिख देंगे। इसके अंदर मैं इरेज एनिमी एट इंडेक्स कर दूंगा और enemy at Y at index equal to one कर दूंगा और फिर हम एक नया एनिमी जनरेट करेंगे जिससे मैंने नीचे जनरेट एनिमी के फंक्शन को कॉल कर दिया है। इसके बाद जो मेरे पास लास्ट फंक्शन रह गया है वो सेट कर्सर का फंक्शन है। तो उसके लिए नीचे मैंने सेट कर्सर का फंक्शन लिख दिया है और इसके अंदर मैंने if size equal to zero हो तो मैंने यहाँ पर साइज़ ट्वेंटी कर दिया है। और नीचे मैंने अपने कर्सर को सेट करने के लिए ये कुछ वेरिएबल लिखे हैं जिनको मैंने इनिशियलाइज़ किया है और नीचे मैंने आखिर पर सेट कंसोल कर्सर इन्फो के फंक्शन को कॉल कर दिया है। तो यहाँ तक हमने सेट कर्सर के फंक्शन को इम्प्लीमेंट कर दिया है। ये फंक्शन हमारे कर्सर को हमारी स्क्रीन के ऊपर सेट करेगा जब भी हम इसको कॉल करेंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर हमने इस मुकम्मल गेम की इम्प्लीमेंटेशन कर ली है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो वाकई पसंद आई है तो इसको लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सही वक्त पर मिल सके।